हर साल की तरह इस साल भी सर्दी के मौसम की शुरुआत के साथ ही Delhi-NCR की हवा में प्रदूषण का जहर घुलना शुरू हो गया है। आज राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी AQI 306 तक पहुंच गया। दिल्ली का AQI बहुत ही खराब श्रेणी में दर्ज किया गया। लोगों ने अभी से ही मास्क लगाना शुरू कर दिया है। प्रदूषण के बढ़ते खतरे का असर 23 अक्टूबर की सुबह 7 बजे Delhi-NCR में सबसे ज़्यादा रहा। दिल्ली के कई जगहों पर AQI का स्तर खराब देखा गया। नोएडा के सेक्टर बासठ में AQI 312, फरीदाबाद के सेक्टर 11 में AQI 346, गुरुग्राम के इक्यावन में AQI दो सौ अड़सठ, ITO दिल्ली में AQI का स्तर 312, बवाना में 330, द्वारका के सेक्टर 8 में 319, IGI एयरपोर्ट पर दो सौ तिरानवे, जहांगीरपुरी में 348, मुंडका में 319, ओखला फेज टू में 317 और वजीरपुर में AQI का स्तर 356 दर्ज किया गया। Delhi-NCR में बढ़ते प्रदूषण को लेकर बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने दिल्ली सीएम केजरीवाल से जवाब मांगा है।
अगर आप बाहर सुबह एक्सरसाइज करने चले जाएंगे तो पता नहीं पंजाब जलेगा या नहीं जलेगा, हानि जरूर होगी आपके फेफड़ों में। तो इसीलिए आज अरविंद केजरीवाल जी कभी दिवाली पर, केंद्र पर, बाकी जगहों पर दोष डालने से बदले पहले बताइए कि पंजाब से पराली अब तक क्यों जल रही है, क्या किया है पंजाब की सरकार ने जो आप ही की सरकार है, और बताइए दिल्ली में जो दिल्ली के अंदरूनी कॉजेज है pollution के, उसको टैकल करने के लिए आपने क्या किया है। दिल्ली का ज्यादातर प्रदूषण उसके कारण दिल्ली में ही होते हैं, उसके लिए तो आपने कुछ नहीं किया।
दिल्ली में हवा की गुणवत्ता 22 अक्टूबर को ही बहुत खराब रही और शहर पर धुंध की परत छा गई। 22 अक्टूबर को AQI 313 रहा, जबकि एक दिन पहले यानी 21 अक्टूबर को ये 248 था। पिछली बार दिल्ली में 17 मई को AQI 336 दर्ज किया गया था। फिलहाल अब इस हालात से जल्द राहत मिलने की कोई संभावनाएं नहीं दिख रही है और 25 अक्टूबर तक हवा की गुणवत्ता और खराब होने की संभावनाएं जताई जा रही हैं। वहीं अधिकारियों का कहना है कि दिल्ली के पर्यावरण मंत्री गोपाल राय 23 अक्टूबर को राहत उपायों को लेकर लागू करने के बारे में संबंधित अधिकारियों के साथ एक बैठक की अध्यक्षता करेंगे। बहरहाल हर साल सर्दी के मौसम में बढ़ते प्रदूषण से दिल्ली समेत आसपास के इलाकों में लोगों को परेशानी होती है और सरकार हर बार इससे निपटने का दम भरती है, लेकिन हालात जस के तस है। अगर जल्द ही दिल्ली की हवा प्रदूषण से मुक्त नहीं हुई तो यहाँ के लोगों का रहना मुश्किल हो जाएगा।